हेलो दोस्तों, आपको भी कभी कभी ms office में इस तरीके से दिक्कत आती होगी। जैसे कि यहाँ मैं msexcel ओपन कर रहा हूँ, ये मैंने एक्सेल को ओपन किया, ये मैंने एक्सेल ओपन किया, रन कमांड में मैंने किया एंटर। अब जैसे मैं यहाँ वर्कशीट को ओपन कर रहा हूँ, इसको क्लोज़ कर देता हूँ, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर मेरे को एरर आ रहा है Microsoft Activation Wizard का। तो इसको अपन कैसे ठीक कर सकते हैं? और ये एक्सेल में ही नहीं, अगर मैं आपके सामने यहाँ विनवर्ड भी ओपन करूँगा तो उस पर भी दिक्कत आएगा। ये देखिए मैं विनवर्ड को ओपन किया, रन कमांड में क्लिक कर लेते हैं। विनवर्ड जिसको msword भी बोलते हैं, ये जैसे मैंने msword को ओपन किया और ये ब्लैंक पेज मैंने लिया, ये देखिए यहाँ पर भी मुझे Activation Wizard का ऑप्शन आ रहा है। तो इसको अपन कैसे ठीक करेंगे? बहुत ईजी स्टेप है दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपना दिस पीसी में जाना है, या अगर आपका विंडोज़ सेवन है तो computer लिखा होगा, और सी ड्राइव में जाने के बाद आपको यहाँ से ढूंढना है प्रोग्राम फाइल। अगर प्रोग्राम फाइल आपका चौंसठ बाइट है तो आप प्रोग्राम फाइल में जाना, और आपका अगर बत्तीस बाइट है तो आप यहाँ पर से प्रोग्राम फाइल सेकेंड वाले में जाना, और यहाँ से आपको जाना है अपना कॉमन फाइल, सॉरी आपको जाना है Microsoft Office में, और यहाँ से आपको ढूंढना है ऑफिस सिक्सटीन। ये देखिए मेरा ऑफिस सिक्सटीन है, और यहाँ से ऑस्प्रेम ये दिख रहा होगा आपको, इसको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करेंगे इसके ऊपर और इसको रन एज ए एडमिनिस्टर करेंगे। ये देखिए इसी तरीके से दो तीन बार और ओपन करके राइट क्लिक किया, रन एज ए एडमिनिस्टर करेंगे, ये ब्लैंक होगा, फिर ऑटोमेटिक चालू होकर बंद हो जाएगा। ऑटोमेटिक होगा दोस्तों, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, बस आपको रन एडमिनिस्ट्रेशन करना है। दो से तीन बार आप इसको करें ये, और इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। अब ये एक्टिव हो चुका है दोस्तों। आप जैसे आप ms office के टूल में जाओगे, ये मैंने यहाँ से एक्सेल को ओपन किया। अब जैसे मैं वर्कबुक लेता हूँ, यहाँ पर देखिए मेरा जो वहाँ पर एरर आ रहा था वो अब नहीं आ रहा। अब मैं आराम से कुछ भी टाइप कर सकता हूँ, एडिटिंग कर सकता हूँ, अपना वर्क कर सकता हूँ। ठीक है दोस्तों, थैंक यू.